दोस्तों welcome to our channel. तो एक न्यूज़ आ रही है कि RAILWAY में खाली पदों पर साल में चार बार भर्ती होंगी और 2024 में कुल इकसठ हज़ार पद भरे जाएंगे, यानी कि group d की तो कोई बात ही नहीं हो रही है। तो इस बात में कितनी सच्चाई है, क्या है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। group d की कहीं दूर दूर तक बात नहीं हुई है इसके अंदर, तो क्या group d की वैकेंसी नहीं आ रही है, जबकि RAILWAY तो कह चुका है कि group d की वैकेंसी का नोटिफिकेशन अक्टूबर में हम लोग देने वाले हैं। तो गाइज़ इसके बारे में मैं आप लोगों को सबसे पहले बता दूं, कोई न्यूज़पेपर एजेंसी हो, कोई यूट्यूबर हो, इनके किसी के भी पास कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं है, और इनके ही क्या किसी के हमारे पास तक भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं होती है। इसलिए आप इनकी पूरी बातों पे बिल्कुल भी ऐसा ना रहें कि भैया इन्होंने जो कह दिया वो सच है। बहुत सारे बच्चे परेशान हो रहे हैं कि भैया कुल इकसठ हज़ार ही वैकेंसी आ रही हैं और इकसठ हज़ार में तो ए एल पी की वैकेंसी, technician की वैकेंसी और एन टी पी सी की वैकेंसी, पैरामेडिकल की वैकेंसी और R P F constable S I की वैकेंसी ही हो जाती है। तो क्या होगा group d का, फिर group d नहीं आएगी क्या, जबकि RAILWAY ने तो खुद से कहा है कि भैया अक्टूबर में नोटिफिकेशन आएगा। तो गाइज़ आप लोगों को चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। अभी हो सकता है कि इन लोगों को इन लोगों को कोई इन्फॉर्मेशन मिली हो जिसके रिगार्डिंग इन्हें बताया गया हो कि भैया सोलह हज़ार पोस्ट पे हम लोग निकाल रहे हैं एन टी पी सी का नोटिफिकेशन, और ऐसे ही होगा क्योंकि दस हज़ार पोस्ट, बारह हज़ार की पोस्ट सुन रहे थे, एक जगह सुन रहे हैं कि तीस हज़ार के आसपास पोस्ट आएंगी। तो स्टार्टिंग में नोटिफिकेशन इतने ही की वैकेंसीज़ की उम्मीद है, तो ये वाली न्यूज़ ठीक हो सकती है, लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि साल में चार बार ही वैकेंसी आएगी और इकसठ ही हज़ार, इकसठ हज़ार पदों पर ही वैकेंसी आएगी। group d की वैकेंसी भी कंफर्म है, जो अक्टूबर में इन लोगों ने बोला है, तो अक्टूबर में वैकेंसी देने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं और आएगी ही वैकेंसी, इसलिए बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए, आप लोगों को बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी चीज़, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि भैया टारगेट क्लासेस क्यों स्टार्ट नहीं कर रहे हो। टारगेट क्लासेस बिल्कुल रेडी हैं, जब मन चाहे तब शुरू कर दें, कंटेंट भी पूरा रेडी कर लिया है। लेकिन दिक्कत ये है, अब से पंद्रह बीस दिन बाद जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी फिर से बच्चे जाग जाएंगे, तो बीच में आके बहुत डिस्टर्बेंस होता है, आप लोगों को ही डिस्टर्बेंस होता है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि एक बार जैसे ही group d की वैकेंसी की न्यूज़ आ जाती है, जो आएगी ही, अगर अक्टूबर में नोटिफिकेशन आना है तो उससे पहले ही दस पंद्रह दिन पहले कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, तो उस टाइम पे चीज़ें करना ज़्यादा उचित है। और अभी technician का पेपर डिले ही होगा, इतना जल्दी पेपर नहीं होना है अब, क्योंकि अभी तो ए एल पी के पेपर में ही इतना टाइम लगना है, तो technician का पेपर और भी ज़्यादा डिले होगा, क्योंकि न्यू स्टूडेंट फॉर्म फिल करेंगे तो उनको तैयारी का भी समय चाहिए, तो आपका पेपर काफ़ी डिले होने वाला है इसलिए। और एक ही पेपर होगा, कोई बड़ी बात नहीं है कि दो पेपर होने हैं, चार पेपर होने हैं, इसलिए एक पेपर में इतनी ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और group d वाले स्टूडेंट को हमने बहुत बेहतरीन तरीके से सिलेक्शन दिलवाए हैं, तो आप लोग भी बड़ी आसानी से सिलेक्शन ले लेंगे। सिलेबस हमारा चार महीने के आसपास होता है, तीन से चार महीने में बेहतरीन तरीके से फाउंडेशन बिल्कुल जीरो से कंप्लीट करा देंगे, चाहे वो group d की बात हो चाहे इसकी बात हो। चार महीने का अपना सिलेबस है। बात करते हैं इसकी, तो यहाँ पे वही बातें लिखी गई हैं, दो न्यूज़पेपर में ये चीज़ आई है।
कि भारतीय रेल में नौकरी पाने का सपना देखने वाले युवाओं को अब लंबा इंतजार नहीं करना होगा। रेलवे में खाली पदों पर साल में चार बार भर्ती करेगा, यानी हर तिमाही पर भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। योजना के तहत 2024 के अंत तक इकसठ हज़ार पाँच सौ उनसठ पदों पर, इस पाँच सौ उनतीस पदों पर भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। नए साल में जनवरी दिसंबर के दौरान खाली हुए पदों पर नियुक्ति के लिए पुनः उक्त प्रक्रिया शुरू होगी। तो भैया group d की चर्चा कहाँ हुई है, कहाँ है आप लोगों की नॉलेज फिर पर नियुक्त हो गई। इस नए नियम के तहत रेलवे में खाली होने वाले पदों को समय समय पर भरा जाएगा और युवाओं को उम्र खत्म होने से पहले नौकरी मिल सकेगी। बोर्ड के दस्तावेज के अनुसार जनवरी मार्च 2024 में सहायक लोको पायलट के अठारह हज़ार सात सौ निन्यानवे रिक्त पदों पर भर्ती प्रक्रिया चल रही है। मैं आप लोगों को बता दूं, बहुत ही कम उम्मीदें हैं कि दोबारा से वैकेंसी आए, जैसे एएलपी की वैकेंसी अभी दिखी है या technician की। अब थोड़ा सा ये पेपर डिले हो गया है, तो आप लोग देखिएगा कि वैकेंसी की बहुत कम उम्मीदें लगेंगी कि कैलेंडर फॉलो हो जाए। कैलेंडर फॉलो होना बहुत मुश्किल है। ये सारी की सारी बातें आ, ये लोग कैलेंडर के हिसाब से बोल रहे हैं। रेलवे ने अप्रैल जून में नौ हज़ार एक सौ चौवालीस तकनीकी पदों पर भर्ती का ऐलान किया, जबकि जुलाई सितंबर के दौरान, अब बताओ ये अभी तक नौ हज़ार वैकेंसी की ही बात कर रहे हैं, तो इन लोगों की कितनी नॉलेज अपडेट है इस बात से ही आप अंदाज़ा लगा लीजिए। तो आप लोग इस चीज़ को समझिए कि ये पूरी तरीके से सही नहीं है। बस ये देख लीजिए कि एनटीपीसी के पदों की इन्होंने बात की है कि भैया एनटीपीसी के सोलह हज़ार एक सौ चौवन पद लेवल फोर फाइव सिक्स के लिए और पैरामेडिकल कैटेगरी में सत्रह सौ वो तेरह सौ छिहत्तर पद। तो ये वाली वैकेंसी, ये वाली जो न्यूज़ है सोलह हज़ार वाली, ये भले ही सही हो सकती है, बाकी इनकी बातों में कोई सच्चाई नज़र नहीं आती है, क्योंकि इन्होंने technician की वैकेंसी तक के बारे में बात नहीं की है, group d की वैकेंसी के बारे में बात नहीं की है। तो इसलिए बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। बहुत ज़्यादा बच्चे परेशान हो रहे थे कि भैया group d की वैकेंसी नहीं आ रही है, group d की वैकेंसी नहीं आ रही है, तो आप लोगों की वैकेंसी आएगी, इसलिए निश्चिंत रहिए, अपनी तैयारी को जितना बेहतर कर सकते हो करिए। मुझसे बताइए कि मैं किस टॉपिक पर वीडियो दे सकता हूँ। मेरे पास टारगेट बिल्कुल रेडी हैं, लेकिन आप लोगों की वजह से ही टारगेट स्टार्ट नहीं किए हैं अभी, कि आप लोग ही बाद में परेशान करेंगे। तो I hope कि आप लोगों को ये बात पता चल गई होगी। वैसे एडमिशन ओपन कर देंगे बहुत ही जल्दी, और चीज़ें जो स्टार्ट होंगी वो मेरा मन तो यही है कि जैसे ही कोई न्यूज़ आए group d के बारे में तब से ही स्टार्ट हो, क्योंकि group d और आपका technician का सिलेबस सेम टू सेम है। बाकी आप जैसा कहो वैसा करने के लिए तैयार हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर। क्योंकि आप बताइए दो सौ लोग पाँच सौ लोग आ भी गए तो वो बैच कंप्लीट हो नहीं पाएगा, उसमें मज़ा नहीं आता है। जितने स्टूडेंट्स को आना है एक ही जगह पे मेरा भी ध्यान रहता है तो ज़्यादा बेहतर रहता है। Take care.